अस्तिन कटिंग से जुड़े आज कुछ ऐसे रहस्य बता रहा हूं जिनको देख करके आप खुस हो जाएंगे साथी साथ अगर आपको ब्लाउज में आर मॉल में जोल की समस्या खासकर पीछे से जोल दिखने की समस्या आती है तो आज किस वीडियो से खताम हो जाएगा नौ मिनट की पूरी वीडियो है ध्यान से देखेगा सबसे पहले हमने यहां पर लिया एक सीधा निशान उसके बाद जैसे चार इंच के अस्तिन मना नहीं तो हमने साड़े चार का मार किया आधा इंच लेंद में मार्जिन देते हैं और नीचे जो मार्जिन है उसको छोड़ है उसमें आदको यहां फिरान 5 वह को असूं के लिए और इंच धुरी और इस दूरी से आप अस्तिन का रांडिंग यह इस प्रकार से थिक उसके चीजय करेंगे इस तरह से पौना इंच का से देंगे यह जो पॉना इंच का शेफ है यह सामने पल्ले की गहराई को देने के लिए किया जाता है और इसका जो शेफ है किस प्रकार से घुमाया जाता है कहां से कितनी दूरी से घुमाया जाता है इस चीज को ध्यान देना है पहुत नोटिसेबल चीज है इसको आप हमीशा ध्यान द कटिंग करने के बाद यहां पर हम यह इस तरह से कुछ कट लगाएंगा वाले फ्रेंट का आर्म बनेगा उसको छांट देना है अब इस जो शेप है बहुत इंपोंट है यह बहुत ध्यार रखना ूसको इस तरह से गोल मोड़ करके देखना मोड़ने के बाद जो पीस एक्स् हाट देना इसको ठीक यह चीज बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है अस्तिन के फिटिंग उसकी फिनिशिंग के उपर तो यह आपकी अस्तिन कटके तयार हो गई चार इंच वाली ठीक अब यहां पर एक चीज ध्यान देना यह जो हिस्सा यह क्या पैदा करता है सलवट पैदा करता है जिन लोगों के में शलवट आती है उनके लिए बता रहा हूं नॉर्मली तो वैसे धाई इंच नीचे रख करके ही काटा जाता है उसको जो मैंने धाई बताया जिनके में शलवट आता है वो तीन इंच रख के काट सकते हैं छोटी अस्तिनों में भी तो पहले तो क्या हम क्या करते हैं इसको इस तरह से कॉपी करते हैं यह चीज तब करना जब आपको शलवट की प्रॉब्लम आ रही है खास तोर से पीछे से सलवट जादा जो डॉटेड लाइन है उस पर छांट देंगे यह ऐसे तो इससे आपकी बहुत हद तक सलवट मतलब 90-95 परसेंट सलवट खतम हो जाएंगी उसके बाद यह आपका फ्रेंट आर्मोल फिर से छटेगा ठीक यह देखिए क्योंकि हमने भी बैक के साब से निशान लगा था त सब कुछ क्लियर हो जाएगा अस्ति से रिलेटेट सांति साथ आपके जो जो जोल वगर आते हैं उससे रिलेटेड यह देखो यह इस तरह से इतना हमने इसमें निकाला इस डाट क्लियर अब यहाँ पर हम बात करेंगे बड़ी स्लिव के लिए तो इस प्रकार से जो है एक बड़ा पत्ता लेते हैं इसमें हम पहले सीधा निशान जो कि हम हाफ इंच मार्जिन नीचे छोड़ी देते हैं सीधा निशान लेते वर अब उसके बाद आपको लेंट लेना है लेंट में यहां पर भी अगैन हाफ इंच मार्जिन कोमन रहेगा फिटिंग करने के लिए व और आप क्या करेंगे इस निशान को इस तरह से मिला देनें है तो निशान मिलाने के बाद अभी वही ध्याइilly live दूरी Sup हम क्या करते है इसको मिलाना चाहते हैं अगर आप अपने हांतों से मिला सकते हैं तो फिर आप के पास अगर यह छोटा हुआ हूआ है यह बढेका हुआ है तो सामने पल्ले का आर्मोल छटता है उसके लिए अभी हम इसको काट लेते हैं और उसके बाद साइड बाइस साइड आर्मोल को मेजर करके देखें कि अस्तिनों के आर्मोल में कितना फरक आता है यह चीजें यह कंपेरिजन आपको पहली बार मैं दे रहा हूं तो अस्तिन कटिं को स्कीप कर देते हैं तो यह चीज समझानी जरूरी सभी लोगों को वीडियो थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड है अब देखो यह फ्रेंट हमने छांट दिया है तो यह निशान आपको इसलिए लगा के दिखा जा रहा है ताकि आपको यह समझ में गुलाइन आपने कितना है एपरोक्समोने इसको ना आपने है लवाट इसको ना आपने है 1 आठ झाना ते सवाथ आरा है यह अपका कितना रहा है यह आपका पूने आठ ठीक है और यह आपका रहे लगभग 8 इंच तो तीनों के आर मुल में फरक देखने को मिला क्यों फरक देखने को मिला यह वही धाई इंच तीन इंच और साढ़े तीन इंच वाले निशान का फरक है समझ में आ गया अपकुछ अच्छी और एडवांस यहाँ चीज़ में आपको बताता हूँ जो आप यह सीधा इस तरह से रखके चड़ाते किहाना उल्टा रखेंगे और चडभाइंगे तो जब उल्टा रखते हैं तो कहना क्या चाहता हूं कि आपको जो शोल्डर का ज्वाइंट है उसके पास में आपको एक चीज विशेश तोर पर ध्यान देना है जो कि अक्सर लोग गलती करते हैं दो इंच उस पार और लगभग लगभग एक आधा इंच इस पार एक इंच मालों दो इंच पीछे पल्ली की साइट में मतलब यह तोटल जो तीन इंच का जो फासला है इसकी सिलाई आपके बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए एकदम सीधी यहां पर आपको सिलाई को राउंडिंग नहीं घुमाना अगर यहां पर राउंडिंग घुमाओगे तो जोल आते हैं और शोल्डर गिरने की समस्या आती है यह चीज मैंने बहुत दिन से बोला था कि एक चीज बताऊंगा कि अस्तिन की फिटिंग की वज़े से भी शोल्डर गिरते हैं बहुत से लोगों ने मेरे से रिक्वैस्ट पी किया था क्या वज़ा होती है यहीं सिलाई आप राउंडिंग कर जाते हैं जिसक पर चल रहें जिसके बारे में मैं भी डिस्क्लोज नहीं करूंगा तो कि हो सकता है आप इस वीडियो को दो मैने चार मैने बाद देखो और आप बोलोगे कि इस सरह में आप पर ने मिला लेकिन आप इतना खास है कि आप पर कटिंग मंगाने से नहीं रूप पाएंगे तो डिस्प्ले पर वाट्सप नमबर चल रहा है फटाफट से ओर्डर करें जिन लोगों को मंगाना है इंक्वारी तो अटलिस्ट करें उसके बाद आपको ओफर समझ में आएगा फिर लगता है तो मंगाया नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है साथ दिनों के अंदर-अंदर जिनको पता है वो तो मंगा चुके हैं जिनको नहीं पता इंक्वारी करें लिमिटेड टाइम के लिए इसलिए मैं आफर यूटूब पर डिस्प्लोज नहीं कर रहा हूं यह इस प्रकार से हम इसको प्रबर काट दिये कपड़े पर काट नहीं कने का कई समझाना चाहता हूं जैसे देखा यह आपकी अस्तिन कट गई कि अस्तिन का फ्रैंट पोर्ष्ण भी काट लेते हैं इसको काटने के बाद तो मैं समझाना क्या चाहता हूं जीसे आपका ये पोर्ष्ण कट गया हां ये फर्मे पर ही काटना है और उसके बाद कप्डे पर कॉपी करना है फिर यह वाला हिस्सा आपका फोल्ड हो है कि नहीं आ रहा है अगर यह सब कुछ आ रहा है देन आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है किसी भी प्रकार की और इस तरह से आप बैठा करके देख लेना कट टू कट मिलना चाहिए तो आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करें श देमात्रम